Hello friends, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel New Heaven Classes में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं exercise video of adverb clause part 3। Adverb clause synthetics चल रहा है, 11th और 12th के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट क्लास है। और इस सिंथेटिक्स में मैंने आपको Complex Sentence में नाउन clause पढ़ा दिया, फिर एडजेक्टिव clause पढ़ा दिया और अब adverb clause मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। और आज का ये लास्ट वीडियो है adverb clause का। रूल का वीडियो अपलोड कर दिया गया, आप जाके वहाँ से देख सकते हो। आइए देखते हैं adverb of result, adverb of purpose, adverb of manner। Take कुछ बेस्ड एग्जाम्पल। और इसके रूल की चर्चा पहले से हो चुकी है, तो आज हमको इसमें क्या देखना है, एग्जाम्पल देखने के कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं, कौन-कौन से उदाहरण हैं। तो उदाहरण को देखने से पहले मैं आपको थोड़ा सा हाईलाइट कर दूं कि क्या-क्या हमको पढ़ना है। तो रिजल्ट मीन्स परिणाम होता है। परिणाम प्रकट कर, अ, प्रकट करने वाले जो मुख्य कंजक्शन होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, सो और दैट। इस डॉट डॉट का मतलब क्या है कि सो और दैट दोनों अलग-अलग सेंटेंस में आएंगे। और मैंने आपको रूल में पढ़ाया था कि जब किसी वाक्य में वेरी आएगा और दूसरे वाक्य में can not could आएगा तो सो और दैट का यूज करते हैं। जहाँ वेरी होता है उसके स्थान पे सो लगाते हैं और अगले वाक्य को दैट से जोड़ देते हैं। पर्पस मीन्स होता है उद्देश्य, अ, प्रदर्शित करने के लिए मुख्य कंजक्शन। तो कौन-कौन से ऐसे कंजक्शन हैं जो उद्देश्य प्रकट करते हैं। आपने sothat सुना होगा, sothat मीन्स होता है ताकि, और Lest मीन्स होता है कहीं ऐसा ना हो कि। जब आप sothat का यूज करेंगे तो इस बात का ध्यान रखेंगे जो अगला सेंटेंस होगा उसमें सहायक क्रिया मे और माइट आनी चाहिए। प्रेजेंट टेंस रहेगा तो मे और पास्ट टेंस रहेगा तो माइट। मैंने ये भी पढ़ाया था कि Lest के साथ कभी नॉट नहीं आता है, Lest के साथ हमेशा क्या आता है, शुड आता है। मैनर प्रकट करने के लिए कौन-कौन से कंजक्शन होते हैं, एज होता है और सो फार एज होता है। आइए देखते हैं इस पे बेस्ड कुछ सेंटेंस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि combine each sets if simple sentence into one complex sentence by using an adverb clause, result, purpose और मैनर, यानी कि इन्हीं तीनों का आपको यूज करना है। और इसके पहले सारे रूल हो चुके हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, the tea is very hot, चाय बहुत गर्म है, I can not drink it, मैं इसे पी नहीं सकता। पहले सेंटेंस में वेरी आया है, दूसरे में कैन नॉट आया है, इज है इसलिए कैन नॉट आया है। प्रेजेंट टेंस है तो कैन नॉट आया है, पास्ट टेंस होता तो यहाँ पर कुड नॉट आता। तो मैंने बताया आपको कि चाय बहुत गर्म है, मैं इसे पी नहीं सकता, तो यहाँ पर क्या होगा, यदि किसी वाक्य में वेरी या क्वाइट आता है तो इसके स्थान पे सो का प्रयोग करते हैं, वाक्य को दैट से जोड़ के अगले वाक्य को ज्यों का त्यों लिख देते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा the tea is so hot that I can not drink it, चाय इतनी गर्म है कि मैं इसे पी नहीं सकता। आइए देखते हैं अगला सेंटेंस। अगला सेंटेंस क्या कहता है, ही राइट्स इट, वह इसे लिखता है। Do write it in the same way, उसी तरीके से तुम भी इसे लिखो। तो यहाँ पर किसकी बात कर रही, मैनर की बात करी जा रही है, तो क्या होगा, do write it as he writes, इसे लिखो जैसे वह लिखता है। अगला सेंटेंस देखते हैं। अगला सेंटेंस है it is very simple, a child can understand it. यहाँ पर देखिए वेरी आया है, कैन आया है, तो पता है आपको रूल कौन सा लगने वाला है, सो वाला रूल कैसे बनेगा, it is so simple that a child can understand it. आइए देखते हैं अगला सेंटेंस। अगला सेंटेंस क्या कहता है, आई वर्क हार्ड, मैं कठिन परिश्रम करता हूँ। My object is to win a prize, जो मेरा ऑब्जेक्ट है, जो मेरा उद्देश्य है, वो एक प्राइज़ जीतना है। तो यहाँ पर कौन सा यहाँ पर उद्देश्य प्रकट हो रहा है कि मैं कठिन परिश्रम करता हूँ, तो मेरा उद्देश्य क्या है, तो मेरा उद्देश्य है प्राइज को जीतना। तो I work hard, उद्देश्य के लिए क्या लगाते हैं, sothat लगाते हैं, साथ ही साथ लगाते हैं। और मैंने आपको ये भी बताया था कि sothat के साथ जो आगे अगला वाक्य आएगा उसकी जो सहायक क्रिया होगी या तो मे होगी या तो माइट होगी। अगर प्रेजेंट टेंस की बात करेगा, प्रेजेंट टेंस की तो मे लगाएंगे, पास्ट टेंस की बात करेगा तो माइट लगाएंगे। तो यहाँ पर प्रेजेंट टेंस की बात करी जा रही है तो मे का प्रयोग करेंगे। सेंटेंस कैसे बनेगा, आई वर्क हार्ड, मैं कठिन परिश्रम करता हूँ, sothat ताकि आई मे विन अ प्राइज़, मैं कठिन परिश्रम करता हूँ ताकि मैं इनाम जीत सकूँ। आइए देखते हैं अगला सेंटेंस। अगला सेंटेंस क्या कहता है, अगला सेंटेंस कहता है कि शी वाज वेरी ओल्ड, वह बहुत ओल्ड थी, शी कुड नॉट रन, वह दौड़ नहीं सकती थी। यहाँ पर देखिए वेरी का प्रयोग हुआ है, यहाँ कुड नॉट आया है। क्यों कुड नॉट आया है, क्योंकि यहाँ पर वाज है, पास्ट टेंस है। तो जब पास्ट टेंस होता है तो यहाँ पर कुड नॉट आता है, तो सेंटेंस का कैसे बनने वाला है, सेंटेंस इसका बड़ी आसानी से बन जाएगा। आपको मालूम ही होगा कि she was so old that she could not run, जहाँ पर वेरी था वहाँ पर हमने सो का प्रयोग किया, वाक्य को दैट से जोड़ दिया और दैट के बाद कोई चेंज नहीं किया गया है। अगला सेंटेंस क्या कहता है कि बी ईट, हम खाते हैं, वी वांट टू लिव, हम जीना चाहते हैं। हम खाते हैं, हम जीना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम खाते हैं, इसका उद्देश्य क्या है कि हम जीना चाहते हैं, और जहाँ उद्देश्य प्रकट होता है वहाँ sothat का प्रयोग करते हैं। और मैंने आपको ये भी बताया था कि sothat के साथ मे और माइट का प्रयोग करता है टेंस के अनुसार, जैसे टेंस होगा वैसे आप मे और माइट का यूज करेंगे। तो यहाँ प्रेजेंट टेंस की बात करी जा रही थी, हमने यहाँ पर क्या लगा दिया, मे लगा दिया। अगला सेंटेंस देखते हैं, he is very poor, he can not buy his books. He is very poor, he can not buy his books, वह बहुत गरीब है, वो अपनी किताबें खरीद नहीं सकता। देखिए यहाँ पर इज़ आया हुआ है, प्रेजेंट टेंस की बात करी जा रही है, कैन नॉट आया हुआ है, कुछ भी नहीं करना है। जहाँ वेरी आया है वहाँ पर आपको सो लगा देना है, वाक्यों को कनेक्ट करने के लिए दैट लगा देना है, और आगे के वाक्य में तो आपको कुछ करना ही नहीं है। सो सिंपल कि he is so poor that he can not buy his books. अगला सेंटेंस देखते हैं, ही इज़ वर्किंग हार्ड, वह कठिन परिश्रम कर रहा है, he wants to get good marks, वह अच्छे नंबर प्राप्त करना चाहता है। तो वह कठिन परिश्रम कर रहा है, वह अच्छे नंबर प्राप्त करना चाहता है, तो यहाँ पर कैसे बनाएंगे इसको, उसका उद्देश्य क्या है, यहाँ पर उद्देश्य प्रकट हो रहा है। तो ही इज़ वर्किंग हार्ड, वह कठिन परिश्रम कर रहा है, sothat ताकि ही मे गेट गुड मार्क, ताकि वह अच्छे नंबर प्राप्त कर सके। यहाँ पर sothat लगा हुआ है। अब यहाँ पर मे क्यों लगा, क्योंकि आपका ये प्रेजेंट टेंस यहाँ पर इज़ लगा हुआ है। तो जब दोनों आपके प्रेजेंट टेंस रहेंगे तो किसका प्रयोग करेंगे, मे का प्रयोग करेंगे। पास्ट टेंस रहता है यहाँ पर तो किसका प्रयोग करते हैं, माइट का प्रयोग करते हैं। तो he is working hard sothat he may get good marks. अगला सेंटेंस देखते हैं। अगला सेंटेंस क्या है कि वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करो, you may fail in the examination, तुम परीक्षा में फेल हो सकते हो। तो यहाँ पर क्या प्रकट, यहाँ पर उद्देश्य कि कठिन परिश्रम करो, इसका उद्देश्य क्या है कि आपको पास होना है। यहाँ क्या कह रहे हैं कि वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करो, तुम परीक्षा में फेल हो सकते हो। तो कुछ याद आया, सावधानीपूर्वक चलो तुम गिर सकते हो। तो वही सेंटेंस है कि कठिन परिश्रम करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम परीक्षा में फेल हो जाओ। तो वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करो, Lest कहीं ऐसा ना हो you should fail in the examination, कि तुम परीक्षा में असफल हो जाओ। कैसे बनेगा, work hard lest you should fail in the examination. अगला क्वेश्चन देखते हैं। Mahesh was very weak, Mahesh बहुत कमज़ोर था। He could not buy a car, वह एक कार नहीं खरीद सकता था। सेंटेंस देखिए यहाँ पर वेरी आया हुआ है, could not आया हुआ है, पास्ट टेंस है, वाज लगा था वहाँ पर इसलिए could not आया है। अब आपको बनाना है कॉम्प्लेक्स। तो यदि किसी वाक्य में वेरी या क्वाइट का प्रयोग होता है, दूसरे वाक्य में could not या can not का प्रयोग होता है, तो ऐसे वाक्यों को सिंथेटिक्स बनाते समय वेरी के स्थान पर सो का प्रयोग करते हैं, वाक्य को दैट से जोड़ देते हैं तथा अगले सेंटेंस को ज्यों का त्यों लिख देते हैं। तो कैसे बनेगा, ये बन जाएगा कि Mahesh was so weak that he could not buy a car, अर्थात महेश इतना गरीब था कि वह एक कार नहीं खरीद सकता था। ठीक, अब ये आपके थे सेंटेंस। तो अगर वीडियो पसंद आया हो, वीडियो तो आपको लगातार पसंद आ रहे हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों तक, ताकि उनको भी इसका लाभ हो सके। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you all of you for watching the video.